नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा बेहतरीन होम रेमेडी लेकर के आया हूं दोस्तों, जिसके इस्तेमाल से आप अपने पुराने से पुराने और ज़िद्दी से ज़िद्दी दाद खाज खुजली को जड़ से ख़त्म कर पाएंगे। दोस्तों इस नुस्खे की सबसे अच्छी बात है कि इसको लगाने पर, इसको इस्तेमाल करने पर आपको जलन नहीं होगी, क्योंकि दोस्तों कई बार आ, लोगों का कमेंट आता है कि सर कोई ऐसा उपाय बताओ कि जिससे स्किन पर जलन न हो, और अक्सर बहुत सारी जो नुस्खे होते हैं उनमें जलन होती है। तो यह उपाय दोस्तों बहुत ही कारगर है, बहुत ही ज़बरदस्त है, सीधा आपके दांत खाज खुजली पर यह असर करेगा। पहली बार जब आप इसे लगाएंगे तो पहले दिन से आप लोगों को ठंडक मिलेगी, आराम मिलेगी और आपका दांत खाज खुजली जड़ से खत्म होगा। तो चलिए दोस्तों आज के इस नुस्खे को शुरू करते हैं। दोस्तों इसमें सबसे पहले आपको एक एलोवेरा लेना है। आप एक एलोवेरा ले लें और उसे इस तरीके से दोस्तों आप लोग बीच से काट लें। ठीक है दोस्तों, काटने के बाद दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं इसे हम एलोवेरा का जेल कहते हैं। ठीक है दोस्तों, आपको इस तरीके से इसे काट के, ये आप देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पर हमने काटा है, तो इस तरीके से दोस्तों आप इसके छिलके को उतार लीजिएगा और ये आप जो पोर्शन देख रहे हैं ये इसे इस तरीके से यह नेचुरल एलोवेरा है और यह स्किन के लिए बेस्ट होता है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से आपको ये गूदा जो है निकाल लेना है। दोस्तों अगर आप लोग दांत खाज खुजली से परेशान हैं तो आज की इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा, अंतिम तक देखिएगा। और एक बात और कि इस नुस्खे को आप लोग ज़रूर आजमाइएगा और ध्यान से इस इस नुस्खे को आप लोग देखिएगा ताकि आप लोगों को इसकी सही जानकारी मिल जाए और भविष्य में कभी भी आप लोगों को दांत खाज खुजली हो तो आप लोग इस नुस्खे का इस्तेमाल करके अपनी दांत खाज खुजली को ख़त्म कर देंगे। तो दोस्तों इस तरीके से आपको सबसे पहले एलोवेरा का ये गूदा जो है आपको निकाल लेना है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद दोस्तों हम लेंगे हल्दी। ठीक है दोस्तों, आपको हल्दी इतनी मात्रा लेनी है। उसके बाद दोस्तों हल्दी के अंदर आपको मिलाना है, ज़्यादा नहीं, बिल्कुल इतनी मात्रा जितनी मात्रा मैं ले रहा हूँ, लगभग आधे चम्मच के आसपास आप इसमें मिक्स कीजिएगा। इसे हम कहते हैं दोस्तों नीम का तेल। ठीक है दोस्तों, यह नीम का तेल है, आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। यह फंगल इन्फेक्शन को, रिंग वॉर्म को, दाद को, दिनाय को, खुजली को ख़त्म करने की क्षमता अपने अंदर रखता है। इस तरीके से इन दोनों को हम लोग मिक्स कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, इसके बाद दोस्तों ये जो हमने यहाँ पर ये जो एलोवेरा का जेल लिया था, आप लोग इसको पीस करके, इसको बिल्कुल पीस करके आप लोग इसका जो है वो पेस्ट बनाकर आप इसमें मिक्स कर दिएगा। और जिन लोगों के पास दोस्तों एलोवेरा जेल नेचुरल नहीं है, ऐसा जेल उनके पास नहीं है, वो लोग क्या करेंगे, वो लोग बाज़ार से भी खरीद कर एलोवेरा जेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको दिखा रहा हूँ, आपको लगभग इतनी मात्रा एलोवेरा जेल की लेनी है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। कोशिश कीजिएगा दोस्तों कि नेचुरल मिल जाए तो बेहतर रहेगा आप लोगों के लिए, नहीं तो आप बाज़ार से ख़रीद करके भी काम चला सकते हैं, फ़ायदा करेगा।
इस तरीके से मिक्स कर लें दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आप इसे ले करके आप इसे ले करके अपने दाद खाज खुजली वाले इलाके पर रात में इसे लगा लें। रात भर इसे लगाकर छोड़ दें और सुबह आप धो लें। हर दिन रात में इसका प्रयोग करें दोस्तों, आप पाएंगे कि आपकी पुरानी से पुरानी और ज़िद्दी से ज़िद्दी दांत खाज खुजली खत्म होने लगेगी। दोस्तों अगर आप लोग चाहते हो कि इस तरह की जानकारी आपको मिलती रहे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।